ओके, तो हम हिस्ट्री कर रहे हैं तो हिस्ट्री कौन सी कर रहे हैं? प्राचीन इतिहास, एशियंट हिस्ट्री, जिसमें हमारा आज का टॉपिक कौन सा है? वैदिक पीरियड, यानी कि वैदिक काल। तो वैदिक काल कौन सा था इसके बारे में हम पढ़ेंगे और ये किस समय की बात कर रहे हैं हम, तो ये सारा कुछ हिस्ट्री के, इसकी हिस्ट्री के मतलब हिस्ट्री में इसका क्या महत्व है, कौन सा समय था, कब आया, इसमें कैसा इनका सामाजिक जीवन था, आर्थिक जीवन था, कैसा इनका जो है राजनीतिक जीवन था, ठीक है, कैसा इनका जो है अगर हम बात करें तो इनके जो है जीवन के बारे में सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और धार्मिक जीवन की बात करेंगे। उससे पहले जो है हम जो है बात करते हैं वैदिक पीरियड के बारे में कि वैदिक पीरियड है क्या, कि ये किस समय को कहा गया है। तो अगर हम इस समय की बात करें तो ये जो समय है ये शुरू कब से हुआ, ठीक है, तो ये 1500 बीसी से लगभग जो है ये 1500 जो बीसी से, ठीक है, ईसा पूर्व से लेके जो है ये 500 ईसा पूर्व तक का समय है, ठीक है, 500 बीसी का जो है ये समय है। अगर हम इसके समय की बात करें बीसी में है, ईसा पूर्व में है, जैसे एक तो हमारी जो आज है जो ईस्वी चल रही है, लेकिन ये क्या है, बीसी का समय है, ईस्वी से, ठीक है, कि पूर्व इतिहास का समय है वैदिक पीरियड। देखो पहले जो है हमारे पास स्टोन एज आती है, एशियन हिस्ट्री में पहला चैप्टर जो है वो कौन सा बनता है, तो वो वो है हमारे पास स्टोन एज। सेकंड हमारे पास कौन सा चैप्टर आता है, हड़प्पा सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता के बाद जो है कौन सी सभ्यता, कौन सा समय आता है हमारे पास, वैदिक पीरियड, वैदिक काल, ठीक है। तो ये जो है पुरातन ग्रंथ है हमारे पास। हमने जो है चार ग्रंथों के बारे में सुना होगा, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अर्थवेद, ठीक है। तो हमने ये चार ग्रंथों के बारे में सुना होगा। पहला कौन सा है हमारे पास, ऋग्वेद, ऋग्वेद, ठीक है। सेकंड है हमारे पास सामवेद, सामवेद। और तीसरा है हमारे पास यजुर्वेद, यजुर यजु यजुर्वेद। और फोर्थ है हमारे पास अर्थवेद, अर्थवेद। तो ये हमारे पास चार वेद हैं। और जैसे कि हमें पता है कि जो है संसार की सबसे पुरानी पुस्तक किसे कहा जाता है, ऋग्वेद को, ठीक है। कि संसार की सबसे पुरानी अगर बुक बुक की बात की जाए, पुस्तक की बात की जाए, तो संसार की, वर्ल्ड की सबसे पुरानी पुस्तक कौन सी है, ऋग्वेद हमारे पास है, ठीक है। तो ये दुनिया की सबसे पुरानी, और कुदरती इसमें जो है, इस वेद में जो है क्या बताया गया है, क्या लिखा गया है, तो इसमें जो है जितने भी कुदरती देवी देवताओं की प्रशंसा के बारे में इसमें जो है मंत्रों का संग्रह है। तो ये किस, इसमें क्या है, <coughs> सॉरी, कि जो कुदरती देवी देवते हैं उनकी प्रशंसा के बारे में जो जो है मंत्र लिखे गए हैं, उनका संग्रह है ऋग्वेद। ओके, और इसके बाद जो है ये एक व्यक्ति के द्वारा जो है नहीं लिखे गए कि एक व्यक्ति के द्वारा लिखे गए हैं कि सिर्फ़ एक ही ने लिखा है, नहीं। ये देखो समय बहुत लंबा है, ठीक है, पंद्रह सौ BC से लेके पाँच सौ BC तक का समय है। तो इस समय के दौरान जितने भी ऋषि रहे होंगे, विद्वान रहे हैं, तो उनके द्वारा अनेक विद्वानों और ऋषियों के द्वारा ये जो वेद है लिखा गया है कि किसी एक के द्वारा नहीं लिखा गया, अनेक अनेकों के साथ के बहुत सारे जो है ऋषि मुनियों ने इसे लिखा है, ठीक है। और इसमें जो है अनेक ऋषि मुनियों के द्वारा लिखा गया है और एक लंबे समय तक लिखे गए सूतक यानी कि मंत्र जो है इसमें शामिल है। उनके द्वारा जो मंत्र लिखे गए हैं, जो सूतक लिखे गए हैं, वो इसमें शामिल है, ठीक है। और इसके बाद बाद की बात करें तो लंबे समय तक ये ग्रंथ बहुत सारे इसके बाद जो है बहुत सारे ग्रंथ भी लिखे गए, ठीक है। ये चार ग्रंथ तो हमारे पास है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। उसके बाद जो है आ, कई इन इनमें से कुछ जो है इन वेदों पे इन वेदों पे लिखे गए, मतलब कि इनकी व्याख्या की गई, इन वेदों के ऊपर लिखे गए ग्रंथ, तो वो वाले ग्रंथ भी जो है इस पीरियड में आ जाएँगे। तो उसमें जो है इन वेदों के ऊपर जो व्याख्याएँ की गई और वेदों के ऊपर जो है दिए गए कर्म कांडों की व्याख्या की, जो इसमें कर्म कांड दिए गए हैं उन पे जो है व्याख्या की गई, अध्ययन किया गया, ठीक है। तो अध्ययन जो किया गया है, अध्ययन किया गया तो कुछ जो है इसके अलावा धर्मशास्त्र जो है ग्रंथ लिखे गए, कौन से और कौन से ग्रंथ लिखे गए, धर्मशास्त्र जो है ग्रंथ लिखे गए इसमें, जैसे कि जैसे कि हम कह सकते हैं ब्राह्मण, ठीक है, ब्राह्मण, इनके बाद ब्राह्मण, ठीक है, इसके अलावा ब्राह्मण हो गए, आरण्यक हो गया, आर्ण आरण्यक, ठीक है, इसके अलावा और क्या हो गया हमारे पास, आरण्यक हो गया, सूत्र हो गए, ठीक है, सूत्र, सूत्र, तो ये सारा कुछ जो है इनके बारे में, मतलब कि इनके बाद जो है लिखे गए जो धर्मशास्त्र थे, धर्मशास्त्र जो ग्रंथ थे वो लिखे गए, जैसे ब्राह्मण थे, आरण्यक थे, आरण्यक, ठीक है, आरण्यक और सूत्र, तो ये लिखे जाते हैं। और इन, इन, इनके अलावा और क्या क्या लिखा गया, उपनिषद, उपनिषद, ठीक है, तो ये लिखे गए और इन सबको इन जो है उपनिषदों का नाम से ये सारा कुछ जो है जाने जाते हैं। और इस साहित्य, ये सारा ही साहित्य जो भी लिखती तौर पे जो है उस समय का लिखती तौर पे लिखा जाएगा तो वो क्या है, उस समय का साहित्य बनता है। तो इसलिए जो है इसे क्या कहते हैं, वैदिक साहित्य कहते हैं। ठीक है, इस सबको क्या कहते हैं मिलाकर, वैदिक साहित्य, लिटरेचर, वैदिक लिटरेचर है, साहित्य है। ठीक है, तो इसके अलावा जिस काल में ये लिखे गए, अब बात करते हैं कि जिस काल में ये साहित्य लिखे गए, इसे तो वैदिक काल का साहित्य कह दिया गया, लेकिन ये जिस काल में, जिस पीरियड में लिखे गए उसे फिर क्या कहेंगे, वैदिक काल, वैदिक साहित्य क्या कहे, तो वैदिक पीरियड के दौरान जो लिखा गया वही वैदिक साहित्य होगा। ठीक है, तो ये किस समय के दौरान लिखा गया, वैदिक पीरियड के दौरान लिखा गया, इसलिए जो है इसे क्या नाम दिया गया, वैदिक साहित्य। ठीक है, ओके, तो जिस काल में ये लिखे गए उसे जो है वैदिक काल कहते हैं। जिस काल में ये लिखे गए, ठीक है, जिस काल में ये लिखे गए हैं उसे क्या कहते हैं, वैदिक पीरियड। और ये क्या है, सारा ही वैदिक साहित्य, वैदिक लिटरेचर। ओके, और इसके बाद इसका समय मैंने आपको पहले ही बता दिया कि कौन सा है, 1500 बीसी से लेके जो है 500 बीसी तक का समय जब ये ग्रंथ लिखे गए हैं। ठीक है, ये साहित्य को रचा गया है, इसके बारे में जो है अध्ययन भी किए गए, साथ ही साथ में जो है जैसे हमने बोला कि जो है धर्मशास्त्र ग्रंथ लिखे गए, इनकी व्याख्या की गई, उसमें जो है अध्ययन किया गया, जैसे ब्राह्मण है, आरण्यक है, सूत्र है, उपनिषद है। ठीक है, ओके, तो पहले अगर जो है हम बात करें तो वैदिक काल को भी जो है दो पीरियड्स में डिवाइड किया गया, कि इसे भी जो है दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया। एक तो है आरंभिक वैदिक पीरियड और दूसरा कौन सा है हमारे पास, उत्तर वैदिक पीरियड। ठीक है, ओके ओके, तो इसके आगे मतलब कि चार वेद किए हमने के अर्थ जो है ऋग्वेद है, सामवेद है, यजुर्वेद है और अर्थवेद है। ठीक है, इनके बारे में हमने किया कि ये चार वेद है और इस समय के दौरान जो भी साहित्य लिखा गया उसे जो है हम वैदिक साहित्य कहते हैं, और जो है ये किस समय के दौरान लिखा गया तो उसे हम जो है वैदिक पीरियड जन के वैदिक काल कहते हैं। इसके आगे जो है अब हम बात करते हैं कि इस समय के लोगों को आमतौर पर क्या कहते थे। तो यहाँ पे जो जो लोग थे इस समय के दौरान जो लोग थे वैदिक सभ्यता के लोगों को जो है आमतौर पे क्या कहते थे, आर्यंस। ठीक है, क्या कहते थे, आर्यन, आर्यंस कहा जाता था। जो वैदिक समय के पीरियड के लोग थे, जो जनता थी उस समय के लोग थे, पर्सन थे, व्यक्ति थे, <coughs> ठीक है, वैदिक सभ्यता के समय के जो लोग थे उनको क्या कहते थे, आर्यंस कहते थे। ठीक है, तो ये प्रश्न जो है बहुत सारे जगह पूछा भी जाता है कि आर्यंस कौन थे, आर्यंस कौन थे, ठीक है। तो वो कौन थे? वैदिक पीरियड के समय के लोग थे आर्यंस। और ये जो है इनके शुरू में जो है ये पंजाब में कहते कि ये पंजाब में रहने वाले थे, कोई कहता है कि ये यमुना नदी से लेकर जो है अफगानिस्तान की सीमा तक रहते थे, ठीक है। <coughs> तो शुरू में ये पंजाब में रहते थे, उसके बाद जो है ये यमुना नदी से लेके कहाँ तक रहते थे? अफगानिस्तान तक। शुरू में ये कहाँ आए? पंजाब में, ठीक है, पंजाब में। उसके बाद ये कहाँ से? यमुना, यमुना से किस कहाँ तक? अफगानिस्तान तक, <coughs> सॉरी अफगानिस्तान, ठीक है, अफगानिस्तान तक ये रहना शुरू कर दिया। अब क्वेश्चन ये बनता है कि इसके ऊपर जो है बहुत विचार जो है बहुत जो है कहें तो जो है मतभेद भी हैं कि आए कहाँ थे, कहाँ से थे आर्यंस। आर्यंस लोग जो है आए कहाँ से थे? आए तो ये पंजाब में, ठीक है, मान लिया कि ये शुरू में जो है पंजाब में आए, उसके बाद इन्होंने जो है यमुना रिवर से लेके अफगानिस्तान तक जो है ये रहने लगे। और इस समय के लोगों को जो है चलो कह दिया कि आर्यंस है वैदिक समय के लोगों को। लेकिन जो है प्रश्न ये बनता है कि ये मूल निवासी कहाँ के थे, शुरू में ये कहाँ पे रहते थे, ठीक है। तो यही बात है। तो ये जो है <coughs> अलग अलग विद्वानों के अलग अलग विचार है, ठीक है, अपने अपने विचार हैं, अपने अपने मतभेद हैं, इनके बीच में मतभेद हो जाते हैं, ठीक है। कोई विद्वान कहता है कि ये जो है शुरू से ही जो है पंजाब में रहते थे, ठीक है। कोई विद्वान कहता है कि नहीं ये पंजाब के रहने वाले नहीं थे, ये मध्य एशिया से आए हैं या फिर ये यूरोप से आए हैं। कोई कहता है कि ये जो है सॉरी, तो इनके स्थान के बारे में जो है कुछ लोग कहते हैं, इसके अलावा बाद में ये लोग जो है कहते हैं कि पूर्व दक्षिण गंगा के मैदान तक भी फैल गए, यमुना से लेके फिर उसके बाद ये अफगानिस्तान के बाद गंगा के मैदानों में भी ये लोग फैल चुके थे, ठीक है, रहने लगे। वैदिक के असली निवास स्थान के बारे में कुछ विद्वानों में कुछ क्या काफी सारे विद्वानों में जो है क्या है मतभेद है, ठीक है। मैंने अब बोला ना कि उनमें मतभेद है, कोई कहता है कि ये कहाँ से आए थे इसके बारे में मतभेद है, कहाँ से आए थे ये, ठीक है। तो इसलिए जो है दूसरे विद्वानों का विचार है, कोई कहता कहाँ कहा मतलब कि बहुत सारे विद्वान कहते हैं कि ये जो है मध्य एशिया से आए थे <laughs> कि मध्य एशिया से पंजाब में आए थे शुरू में। कुछ लोग कहते हैं विद्वानों का विचार है कि जो है ये रूस के और यूरोप के निवासी थे और वहां से ये यहाँ आए, ठीक है, कि ये कहाँ के थे, रूस यानी कि रशिया के और जो है यूरोप देशों के जो है ये निवासी थे और वहां से ये कहाँ आए हैं, भारत में आए हैं, पंजाब में आके बस गए, ठीक है।
उसके बाद अगर हम बात करें तो ये जो है एक यूरोपीय जो है सीमावर्ती और बहुत सारे विद्वान जो है अपने अपने विचारों के साथ जो है संतुष्ट नहीं कर पाए। तो उसके बाद जो है ये विचार मानते हैं कि लोग, आर्यन लोग जो है बाहर से नहीं, पंजाब से आए हैं। ठीक है, लास्ट में इन्होंने ये कह दिया कि आर्यंस जो हैं वो ना तो यूरोप से आए, ना ही रशिया से आए, ना ही मध्य एशिया से आए। तो ये जो है कहाँ से आए? जो भारतीय विद्वान है वो कहते हैं कि ये पंजाब के ही जो है मूल निवासी थे, यहाँ यहीं पे रहते थे ये शुरू से। ठीक है, ओके। तो ये जो है कंक्लूजन निकाला गया। लेकिन जो है एक जर्मन के प्रोफेसर है मैक, ठीक है, कि जर्मन के एक जो है प्रोफेसर है कौन? मैक्स मूलर। ठीक है, ठीक है, जर्मन के जो थे एक कौन थे? जर्मन के एक जो थे प्रोफेसर थे, प्रोफेसर, ठीक है, प्रोफेसर कौन थे? Max Muller. Max, Max Muller, ठीक है। तो मैक्स मूलर जो थे इन्होंने जो है ये कहाँ कहाँ के थे? आर्यन जो है कुछ इतिहासकारों के अनुसार जो थे भारत के वसनीक थे, कहाँ के? पंजाब के ही वसनीक थे। लेकिन जो है कुछ और विद्वानों का विचार है कि वो जो है आर्यन जो है बाहर से आए थे, जैसे उन्होंने बोला रशिया से आए थे, कोई कह रहा है यूरोप से आए थे, कोई कह रहा था कि मध्य एशिया से आए हैं। लेकिन जो प्रोफेसर जो है मैक्स मूलर हैं, इन्होंने कहा कि जर्मन, इन्होंने जो है इस विचार को ठीक माना। किस विचार को? उन्होंने जो है बहुत सारी भाषाओं का जो है अध्ययन किया, ठीक है, उन्होंने बहुत सारी भाषाओं का अध्ययन किया। तो उन्होंने क्या देखा? उन्होंने देखा कि कुछ शब्द ऐसे हैं जो सारी ही भाषाओं में, सारी ही लैंग्वेजेस में एक जैसे ही हैं, उनका अर्थ भी एक जैसा ही है, ठीक है। मतलब कि उन्होंने भाषा, लैंग्वेज का अध्ययन किया, अलग-अलग भाषा को लिया, उनका अध्ययन किया और उन्होंने देखा कि, कि कुछ शब्द जो है वो एक जैसे ही हैं हर एक भाषा में। तो इसीलिए जो था इन्होंने इस, ये इस विचार पे पहुँचते हैं, इस नतीजे पे पहुंच, पहुँचते हैं कि जो है भारतवासी जो थे, <clears throat> जो आर्यंस हैं वो कहाँ के? रोमवासी और रोम देश जो वासी थे, जहाँ भारत के जो वासी थे, ठीक है, और जो यूनानी और जर्मन के बड़े-बड़े जो है, अ, मतलब के जर्मन बड़े-बड़े देशों के लोग भी जो है ये सारे ही पहले एक जगह रहते थे, ठीक है, उन्होंने मतलब कि इन सब का जो है, इन सब की भाषाओं का अध्ययन किया। ठीक है, अध्ययन करके इन्होंने देखा कि भाषा तो सभी में कुछ शब्द ऐसे हैं कि जो एक जैसे ही हैं। ठीक है, तो जब इन्होंने देखा कि एक जैसे ही हैं तो तब इन्होंने कहा कि भारतीय निवासी, रोम निवासी, यूनान के निवासी और यूरोप के जित-, मतलब कि जो यूरोप है उसके निवासी। ठीक है, तो ये सारे जो है इनके जो बड़े बुजुर्ग थे, जो मतलब कि पीढ़ी दर पीढ़ी पीछे की बात करें, जो बड़े बुजुर्ग थे, उन्होंने कहा कि ये जो है एक ही जगह सभी पहले रहते थे। मतलब कि बड़े बडेरे जो थे इनके, बड़े बुजुर्ग थे जो इनके, ये सारे ही एक जगह पे रहते थे, एक ही स्थान पे रहते थे। और फिर कुछ हुआ होगा, कुछ कारणों के कारण ये जो है वहां से कोई यूरोप की तरफ चला गया, कोई रशिया की तरफ चला गया, कोई जो है भारत की तरफ चला गया, कोई मध्य एशिया की तरफ चला गया। तो ये यहीं से जो है अलग-अलग जगह फैल गए। ठीक है, तो इस वजह से जो है ये अगर कहा जाए तो ये मूल निवासी तो ये कहाँ के हैं, मध्य एशिया के ही हैं। और वहां वहीं से जो है ये अलग-अलग जगह पे जो है चले गए। कुछ कारण रहे होंगे, जैसे कोई जो है अपना बिजनेस करने चला गया होगा, जहाँ फिर क-, ये कह सकते हैं कि वहां पे अकाल पड़ गया होगा, के, अ, संसाधनों की कमी होगी होंगी, तो ज-, वहां पे से जो है वो अलग-अलग जगह जो है अपने लिए जो है रहने चले गए, साधनों को पूरा करने के लिए, पूर्ति के लिए। ठीक है, वहां पे जो है उन्हें सुख सुविधाएं जो है ज्यादा मिल रही होंगी। तो ऐसे जो है ये अलग-अलग स्थानों पे जो है चले जाते हैं। ठीक है, उनमें से जो ये, अ, भाषाओं के कुछ जो है शब्दों को लेकर ये साबित करने की उन्होंने ये कोशिश की है और कुछ खास फर्क नहीं था। उनके विचार के अनुसार जो है आर्य लोग शुरू से ही जो है कहाँ रहते थे, मध्य एशिया रहते थे। ठीक है, और भारत और यूरोप के और देशों में ये फैल गए, यूरोप और भारत के देश अलग-अलग भागों में ये फैल गए। ओके, तो ये थे आर्यंस कि कहाँ से आए थे, कहाँ से आए थे अब हमें पता है कि मध्य एशिया के निवासी थे, ये मूल निवासी मध्य एशिया के थे। उसके बाद ये भारत आए। भारत में कहाँ आते हैं, पहले पंजाब में आए। ठीक है, मतलब कि वहां से आके कहाँ इन्होंने रहना शुरू किया, पंजाब में। और पंजाब के बाद ये यमुना से लेके अफगानिस्तान तक के क्षेत्र में फैले और उसके बाद ये कहाँ फैल गए, मतलब बंग-, जो गंगा के क्षेत्र है, जो गंगा का मैदानी क्षेत्र है, वहां पे रहने लगे। ठीक है, अब ऋग्वेद में जो है, अ, ऋग्वेद में जो है सिंधु, झेलम, ठीक है, चलो हम करते हैं कि आगे जो है आप हम बात करें वैदिक समय के दौरान, ऋग्वैदिक समय के दौरान, दौरान जो है क्या क्या कौन कौन सी रिवर्स थी, यहाँ पे क्या था, है ना, वो वाली करते हैं। देखो ऋग्वेद जो पीरियड है, ऋग्वैदिक समय है, ठीक है? इस समय में भारत को क्या नाम दिया गया, पंजाब को क्या नाम दिया गया? अब तो हम पंजाब भारत कहते हैं, लेकिन उस समय क्या कहा जाता था? तो इस बारे में हम बात करते हैं कि क्या था, कैसे था, ठीक है? तो ये जो ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है ना एग्जाम्स में कि जो है ऋग्वैदिक समय के दौरान जो है पीरियड के दौरान जो है पंजाब का नाम क्या था, भारत का नाम क्या था। तो ये हमें पता होना चाहिए कि ऋग्वैदिक समय में जो है भारत का नाम क्या था और पंजाब का नाम नाम क्या था, क्योंकि पहले ये भारत पंजाब में ही तो आए हैं, यहीं पे आके तो रहना शुरू किया है इन्होंने, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ऋग्वेद में जो है कौन कौन सी, ऋग्वेद में जो है सिंधु, ठीक है, सिंधु, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं सिंधु है हमारे पास, येहलम, येहलम, ठीक है, जेहलम, चिनाब, चिनाब, सतलुज, ब्यास, रावी, ठीक है, रावी, सरस्वती, जमुना, सरस्वती, जमुन, जमुना, जमुना, गंगा, गंगा, ठीक है। तो ये सारी नदियाँ जो है इस समय में जो है बहती थी, ठीक है। तो अगर हम बात करें सिंधु नदी की, तो ये सिंधु नदी जो है इसकी सहयोगिक नदियाँ यानी कि जो है इसकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी है, येहलम, चिनाब, सतलुज, रावी, ब्यास, तो ये सारी हैं, ठीक है। इसके अलावा हमने कहा कि जो है पंजाब उस समय जो है <clears throat> भारत को उस समय क्या कहा जाता था वैदिक पीरियड में, भारतवर्ष, ठीक है, भारतवर्ष कहा जाता था। और पंजाब को क्या कहा जाता था, पंजाब का ऋग्वैदिक समय में क्या नाम था, क्या नाम था, सप्त सिंधु, सप्त सिंधु के सप्त सिंधु का अर्थ है सात नदियों का प्रदेश, ठीक है। क्या अर्थ है, सात नदियों का प्रदेश। तो उस समय जो है पंजाब में सात नदियाँ बहती थी, ठीक है। कौन कौन सी थी, सिंधु थी, जेहलम, चिनाब, सतलुज, ब्यास और रावी, ठीक है? सिंधु सिंधु है इंडस रिवर, ठीक है? जेहलम, और जेहलम का जो है उस समय नाम क्या था? अगर हम बात करें, ये तो आज भी हम जो है इन्हें बुलाते हैं, लेकिन जो है ऋग्वेद, वैदिक पीरियड में से क्या कहा जाता था? ऋग्वेद सॉरी ऋग्वैदिक काल में से क्या कहते थे? तो ऋग्वैदिक काल में जेहलम को जो है क्या कहते थे? वित्सता। वित्सता, ठीक है, वित्सता कहते थे। चिनाब को क्या कहा जाता था? तो चिनाब का नाम था अस्कनी, अस, अस्कनी, ठीक है। और जो है सतलुज का नाम क्या था? शतद्री, ठीक है। सतलुज का नाम क्या था? शतु शतुधरी, ठीक है। ब्यास का नाम क्या था? विपाशा, विपाशा। और रावी का पुरुषनी, पुरुषनी, ठीक है। तो ये थे उस समय नदियों के नाम। इसके अलावा ये देखो कितनी होगी, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ, ठीक है। तो ये जो थे देखो गंगा और जमुना तो इस तरफ नहीं बहती थी, सरस्वती थी, ठीक है। तो दो चार छह और सातवीं जो थी पंजाब में बहती थी सरस्वती, जिसे हम जो है प्राचीन काल में जो है इसे जो है कौन सा कौन सी कहा गया है रिवर, घाघरा नदी, ठीक है, घाघर नदी रिवर, ठीक है। तो उसे जो है सरस्वती भी कहते थे। और वैदिक काल में सरस्वती नदी को जो है सबसे पवित्र माना गया। सबसे पवित्र रिवर कौन सी थी उस समय? सरस्वती नदी को, ठीक है। और सबसे पवित्र माना गया। और पंजाब को सप्त सिंधु यानी कि सात नदियों का प्रदेश कहा जाता था। और ये सात रिवर्स जो थी पंजाब में थी, ठीक है। जमुना और जो गंगा है ये जो है भारत की नदियां हैं, ठीक है। ओके, क्लियर है। तो ये है था हमारे पास वैदिक पीरियड, जिसमें जो है हमने क्या किया, वैदिक साहित्य क्या होता है, वैदिक पीरियड क्या है, और आर्यंस कहाँ से आए हैं, मूल निवासी कहाँ के थे, और जो है सप्त सिंधु जाने के समय में जो है कौन कौन सी नदियां थी, उनके जो है उस समय में नाम। तो ये पूछ लिया जाता है कि रावी का जो है वैदिक पीरियड में क्या नाम था, तो ये वैदिक पीरियड में नाम है, किस नदी को क्या कहते थे, जेहलम को विसता, चनाब को अस्कनी, सतलुज को जो है शतद्री, और ब्यास को जो है विपाशा, और रावी को पुरुषनी, ठीक है। और सरस्वती नदी को सबसे पवित्र माना गया वैदिक पीरियड में। ओके, क्लियर है? ओके जी।